नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपने चैनल HVS Studies में स्वागत करता हूं। इस वीडियो में आपके लिए 31 अगस्त 2021 का Current Affairs लेकर आ गया हूं। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपसे अनुरोध है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक करके ज़रूर जाइएगा। लास्ट में आपके लिए क्विज़ रखा है, उस क्विज़ को ज़रूर अटेम्प्ट कीजिएगा। चलिए बात करते हैं लास्ट डे के क्विज़ की। तो लास्ट डे मैंने पूछा था मंथन 2021 जो कि भारत के लिए पहला है हैकेथॉन, वो किसने ऑर्गेनाइज किया था? तो आंसर यहाँ पर सभी ने दिया था AICTE ने। अब ये है क्या, ये टेक्नोलॉजी बेस्ड हमारी जो बीटेक वगैरह जो कराती हैं उसको मैनेज करने, उसको सिलेबस मैनेज करना, उसकी जो स्टडी मैनेज करने के काम इनका कर, इनका है। और इनको फाउंड किया गया था 1945 को और इनके इस वक्त एग्जीक्यूटिव मतलब चेयरपर्सन है अनिल सहस्त्रबुद्धे। ये रिवीजन के लिए मैंने यहाँ पर लिख दिया था क्योंकि हम ज़्यादातर पढ़ते नहीं है इसलिए। चलिए आज के Current Affairs की बात करें। Which day observed as national sports day in India? तो नेशनल स्पोर्ट्स डे कब मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर 29 अगस्त को। 29 अगस्त को हम नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाते हैं। मेजर ध्यानचंद जी की जयंती होती है इस दिन और इसी दिन को हम, अ, नेशनल स्पोर्ट्स डे के रूप में मनाते हैं भारत में। ये 2012 से रेगुलर मनाया जा रहा है, हर साल मनाया जा रहा है। और मेजर ध्यानचंद जी के लिए एक अपडेट है कि मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड भी अनाउंस किया है नरेंद्र मोदी जी ने। पहले major Dhyanchand life time achievement award मिलता था, लेकिन अब राजीव गांधी जी, जो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड था उसकी जगह मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कर दिया गया है, जो कि हमारे स्पोर्ट का सबसे बड़ा, अ, अवार्ड है। ठीक है, और उसमें 25 लाख रुपए आपको इनामी राशि मिलती है। और जो major Dhyanchand, अ, अ, life time achievement award था उसमें 10 लाख रुपए आपको, अ, राशि मिलती है। ठीक है, और कुछ जगह पर जो नेशनल स्पोर्ट्स डे है उसको कुछ जगह पर राष्ट्रीय खेल दिवस भी कहते हैं भारत में। ठीक है, और मेजर ध्यानचंद जी की बात की जाए तो 29 अगस्त 1905 को इलाहाबाद में इनका जन्म हुआ था और दिल्ली में इनकी मृत्यु हो गई थी। ठीक है, यहाँ पर रिवीजन कर लेते हैं डेज को। तो जैसे वाटर वीक कब मनाया गया? तो 23 से 27 अगस्त। संस्कृत डे कब मनाया गया? 22 अगस्त को। स-, संस्कृत वीक कब मनाया गया? 19 से 25 अगस्त को। और सीनियर सिटीजन्स डे 21 अगस्त को। अक्षय ऊर्जा दिवस 20 अगस्त को। सद्भावना दिवस 20 अगस्त को। Mosquito day 20 August. Humanitarian day 19 August. Photography day 19 August. PM Modi ने 14 अगस्त को पार्शियल हॉरर रिमेम्बरेंस डे मनाने की घोषणा की है, ये भी हमें याद रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो वर्ल्ड ऑर्गन डोनेशन डे 13 अगस्त को, इंटरनेशनल लेफ्ट हैंडर डे 13 अगस्त को, इंटरनेशनल यूथ डे ऑब्जर्व्ड 12 अगस्त को, वर्ल्ड एलिफेंट डे 12 अगस्त को मनाया जाता है, वर्ल्ड फ्यूल बायोफ्यूल डे 10 अगस्त को मनाया जाता है, लॉयन डे 10 अगस्त को मनाया जाता है, नागासाकी डे 9 अगस्त को, और international day of world indigenous people के लिए 9 अगस्त को मनाया जाता है। वर्ल्ड नेशनल हैंडलूम डे 7 अगस्त को मनाया जाता है, हिरोशिमा डे 6 अगस्त को और मुस्लिम वुमेन राइट्स डे 1 अगस्त को मनाया जाता है। तो ये सारे डेज हमने रिवाइज के लिए है, अब लास्ट चल रहा है मंथ का, तो अब इसके बाद ये रिवाइज बस हम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट करेंगे, लेकिन ये सारे डेज हम रिवाइज नहीं करेंगे, तो इसलिए मैंने एक बार आपको सोचा रिवाइज करा दूँ। एक बेहतरीन इंफॉर्मेशन आई है पैरा ओलंपिक से, माफ़ कीजिएगा ओ गायब हो गया यहाँ पर। पैरा ओलंपिक आपको पता है चल रहा है, चौबीस, चौबीस अगस्त से स्टार्ट हुआ था ये, और वहाँ पे, वहाँ से एक बेहतरीन इंफॉर्मेशन भारत के लिए आई है कि भारत की पहली इंडियन वुमेन जिनको गोल्ड मेडल मिला है, अब वो किस स्पोर्ट्स से बिलोंग करती है, तो आप इनको देख रहे हैं यहाँ पे स्क्रीन में, तो यहाँ पर आप समझ जाएंगे कि ये शूटिंग गेम से बिलोंग करती हैं। इनका नाम क्या है? अवनी लेखारा। अवनी लेखारा है जिनका नाम है, और ये राजस्थान से बिलोंग करती हैं, और ये पहली इंडियन वुमेन बन चुकी हैं जो कि पैरा ओलंपिक में गोल्ड मेडल भारत के लिए लेकर आई हैं। इससे पहले और आपको बता दूं कि 10 मीटर एयर राइफल में ये खेलती हैं। अगर इससे पहले बात की जाए तो अवनी फोर्थ नंबर की इंडियन प्लेयर है जो पैरा ओलंपिक में गोल्ड लाई हैं। उससे पहले, सबसे पहले मुरलीकांत पेटकर 1972 में गोल्ड मेडल भारत के लिए स्विमिंग में लेकर आए थे। उसके बाद जेवलिन थ्रोअर देवेंद्र जजारिया जो कि 2004 में भी गोल्ड मेडल लाए और 2016 में भी गोल्ड मेडल लाए थे, और 2016 में हाई जंपर मरियप्पन थंगवेलु भी गोल्ड मेडल भारत के लिए लेकर आए थे। और ये चौथी, चौथी पर्सन बन गई हैं अवनी लेखारा और पहली वुमेन बन चुकी हैं जो कि गोल्ड मेडल भारत के लिए लेकर आई हैं पैरा ओलंपिक में। पैरा ओलंपिक स्टार्ट कब हुआ था तो बता दूं 1960 में इटली से स्टार्ट किया गया था इसको, और इसके बारे में एक डिटेल वीडियो में आपको जब ये खत्म हो जाएगा उस टाइम प्रोवाइड करा दूंगा। चलिए स्पोर्ट्स से कुछ रिवीजन कर लेते हैं। तो पैरा ओलंपिक 2020 में निषाद कुमार जो कि सिल्वर मेडल जीते हैं मेंस में, हाई जंपर हैं वो। पैरा ओलंपिक 2020 में ही भविना, भविनाबेन पटेल जो कि सिल्वर मेडल जीत कर लाई हैं, टेबल टेनिस खेलती हैं। टेकचंद्र जो कि फ्लैग बेयरर रहे हैं, थंगवेलु, मरियप्पन थंगवेलु की जगह इन्होंने ली है और हरियाणा से ये बिलोंग करते हैं, ठीक है। और ये भी जेवलिन थ्रोअर हैं और टोक्यो में इन्होंने फ्लैग बेयर किया है। प्रिंसिपल सिंह जो कि पहले इंडियन बन गए हैं जिन्होंने एनबीए चैंपियनशिप रोस्टर में पार्टिसिपेट और जीतने वाली टीम के प्लेयर रहे हैं।
शैली सिंह जो कि लॉन्ग जंपर हैं और सिल्वर मेडल जीती हैं W A U twenty championship में। World athletic under twenty championship Nairobi में खेली जा रही है। ओडिशा जो कि अगले 10 साल तक हॉकी टीम को स्पॉन्सर करेगा। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जनवरी से जून तक की हमने एक ई बुक निकाली है जो कि सिर्फ 29 रुपीज़ की है और 600 क्वेश्चंस का कलेक्शन है। अगर आप इसको परचेज करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया हुआ है और हेल्प के लिए एक ईमेल आईडी दी है, आप उसमें मेल करके सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है who wins Belgium Grand Prix 2021। तो 2021 जो ग्रैंड प्रिक्स हुआ है बेल्जियम का, वो कौन जीता है? तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा Max Verstappen. Max Verstappen Belgium Grand Prix जीते हैं। इस बार ये बहुत ज़्यादा जीते हैं। जैसे नॉर्मली होता है हैमिल्टन हमेशा जीतते हैं, लेकिन इस बार ये जीते हैं तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। मैक्स वर्स्टप्पन की बात की जाए तो रेडबुल चलाते हैं और नीदरलैंड के प्लेयर हैं और बेल्जियम ग्रैंड प्रिक्स जीते हैं। और ज़्यादा इंफॉर्मेशन डिटेल में जानने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है, लेकिन इस स्लाइड में मैंने सारी जितनी भी 2021 में ग्रैंड प्रिक्स हुई हैं वो सारी लिख दी हैं, तो वो जानना ज़रूरी है। अगर पहली की बात की जाए तो बहरीन ग्रैंड प्रिक्स हुई थी जो कि लुइस हैमिल्टन ने जीता था और मर्सिडीज चलाते हैं, वो ग्रेट ब्रिटेन के प्लेयर हैं। Emilia Romagna F one Grand Prix जो कि मैक्स वर्स्टप्पन जीते थे, मैंने आपको बता ही दिया, रेड बुल चलाते हैं और नीदरलैंड के प्लेयर हैं। पुर्तगाल की जो ग्रैंड प्रिक्स होती है उसे लुइस हैमिल्टन जीते थे। Spanish Grand Prix Lewis Hamilton जीते थे। Monaco Grand Prix Max Verstappen जीते हैं। Azerbaijan Grand Prix Sergio Perez जीते हैं जो कि मैक्सिको के प्लेयर हैं और रेडबुल ये भी चलाते हैं और मैक्स वर्स्टप्पन भी रेडबुल चलाते हैं, ठीक है। French Grand Prix Max Verstappen Red Bull चलाते हैं, नीदरलैंड के प्लेयर हैं। Styrian Grand Prix Max Verstappen, Austrian Grand Prix Max Verstappen, British Grand Prix Lewis Hamilton जो कि ग्रेट ब्रिटेन के और मर्सिडीज चलाने वाले प्लेयर हैं। हंगेरियन एस्टेबन ओकन जो कि रिनॉल्ट चलाते हैं और फ्रांस के प्लेयर हैं। और बेल्जियम आपने पढ़ ही लिया होगा, मैक्स वर्स्टप्पन जो कि रेडबुल चलाते हैं और नीदरलैंड के प्लेयर हैं। ये सारी हमने ग्रैंड प्रिक्स यहाँ पर आपको रिवाइज करा दी है। रोक लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको एक जगह लिख लीजिए जिससे कि आप रिवाइज करके याद कर सके इसे। चलिए तो अगला क्वेश्चन है, Rajnath Singh names army sport institute जो कि पुणे में है on which sport person name. तो वो किस स्पोर्ट पर्सन के नेम पर रखा गया है, आप यहाँ पर पढ़ भी सकते हैं। नीरज चोपड़ा स्टेडियम के नाम पर जो आर्मी स्पोर्ट इंस्टीट्यूट है उसका रख दिया गया है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा नीरज चोपड़ा। आप शकल भी इनकी देख सकते हैं। तो इनको ये ऑनर मिला है क्योंकि गोल्ड मेडल भारत के लिए लेकर आए हैं और 2008 में हमको अभिनव बिंद्रा जी ने गोल्ड मेडल जिताया था और उसके बाद ये दूसरे इंडिविजुअल प्लेयर बन गए हैं जो कि गोल्ड मेडल लेकर आए हैं, इसलिए इनको उपलब्धियां दी जा रही हैं।
चलिए यहाँ पर बात करते हैं तो राजनाथ सिंह जी ने आर्मी स्पोर्ट इंस्टीट्यूट में जो पुणे में अवेलेबल है वहाँ के स्टेडियम का नाम रख दिया है नीरज चोपड़ा स्टेडियम। ये बात आपको याद रखनी है, आने वाले हर एग्जाम में आपसे पूछी जाएगी। इंडियन आर्मी ने मिशन ओलंपिक नाम से प्रोग्राम शुरू किया था 2001 में और उन्होंने प्लेयर्स बनाने शुरू किए और नीरज चोपड़ा भी आर्मी में है, आपको ये मालूम होगा क्योंकि फेमस हो चुके हैं, इनके बारे में तो बच्चे बच्चे को पता है सब कुछ। ये जेवलिन थ्रोअर है, ये तो आपको मालूम होगा, मैंने और दोबारा से बता दिया। अगले क्वेश्चन की बात करें, world highest altitude movie theatre open in which state और यूटी? तो आंसर यहां पर हो जाएगा सबसे हाईएस्ट स्टेट, हाईएस्ट जगह पर मूवी थिएटर खोला गया है वो लद्दाख जगह है। कहां पर? लद्दाख में खोला गया है और लद्दाख में पहले वहां पर नहीं था, अब खोल दिया गया है। तो वर्ल्ड हाईएस्ट मूवी थिएटर खोला गया है लद्दाख में और कितनी ऊंचाई पर है तो ग्यारह हजार पाँच सौ बासठ फीट की ऊंचाई पर है और ये अट्ठाईस, माइनस अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस पर काम कर सकता है। इंडियन एयरफोर्स की बात की जाए तो अभी इन्होंने हाल ही में रिकॉर्ड बनाया था कि हाईएस्ट पोजीशन पे एटीसी मतलब मोबाइल एयर ट्रैफिक कंट्रोल बनाया था, जो कि एडवांस लैंडिंग ग्राउंड, अ, लद्दाख में सेट किया गया था, ठीक है। और, अ, प्लेन से कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए ये चीज़ बनाई गई थी। चलिए आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है who wins 2021 Barcelona open chess tournament? तो यहां पर आंसर हो जाएगा एसपी सेथुरमन। एसपी सेथुरमन जो कि चेन्नई तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं, ग्रैंड मास्टर हैं भारत के, और इन्होंने, अ, ये जो Barcelona open, अ, चेस टूर्नामेंट टाइटल 2021 का जीत लिया है। और इन्होंने हराया किसको है तो डेनिल युफा को हराया है, जो कि रशिया से बिलोंग करते हैं, ठीक है। चलिए, और चेन्नई से बिलोंग करते हैं, चेस खेलते हैं, ये भी आपको याद रखना है, ऐसा क्वेश्चन भी आपसे बन सकता है। चलिए आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है ministry of road transport and highway has introduce a new registration mark for new vehicles is. Answer यहां पर हो जाएगा भारत सीरीज करके एक न्यू रजिस्ट्रेशन मार्क इंट्रोड्यूस किया है मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवे ने। ये सबके लिए अभी अवेलेबल नहीं है। यहां पर क्या करना है, जो भी नए व्हीकल्स आप खरीद रहे हैं तो उसको रजिस्टर्ड करना है, रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन करवाना है according to ministry of road transport और हाईवे। किसके पास है ये? तो नितिन गडकरी जी के पास ये, अ, मिनिस्ट्री है। अगर यहाँ पर बात की जाए तो अभी किसको ये फैसिलिटी अवेलेबल है, तो डिफेंस की जो, अ, गाड़ियां हैं उनके लिए अवेलेबल है, कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं उनके लिए अवेलेबल है, स्टेट हो या फिर पब्लिक सेक्टर के जो, अ, एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए अवेलेबल है, प्राइवेट सेक्टर की जो कंपनियों की गाड़ियां हैं उनके लिए भी ये अवेलेबल हो गई है, हो गई है सुविधा। थोड़ी दिनों में ये नॉर्मल आदमियों के लिए भी हो जाएगी, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है RBI enhance limit under Indo Nepal remittance फैसिलिटी टू, मतलब पहले आप इंडिया से नेपाल पैसा भेज रहे होते थे तो आपके पास एक लिमिट थी, अब वो लिमिट को बढ़ा दिया गया है, तो लिमिट कितनी हो कर दी गई है? तो आंसर हो जाएगा 2 लाख लिमिट कर दी गई है। पहले 50,000 थी, एक बार में आप 50,000 रुपया भेज सकते थे, लेकिन अब उस लिमिट को बढ़ाकर 2 लाख रुपए कर दी गई है। और 2 लाख करने के साथ साथ एक साल में आप सिर्फ 12 ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। और पहले क्या था, पहले भी आप एक साल में 12 कर पाते थे और अभी भी 12 कर सकते हो, लेकिन अमाउंट बढ़ा दिया गया है। पहले आप 50,000 कर पाते थे एक बार में और अब 2 लाख कर सकते हैं। इससे बेनिफिट होगा जो इंडिया में, जो नेपाल के लोग हैं वो इंडिया में रहकर काम कर रहे हैं और पैसा उनको पहुंचाना होता है अपने घर पे, तो आसानी से ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। और इस चीज़ को, ये जो रूल है ये कब बनाया था आरबीआई ने, तो 2008 में इस रूल को बनाया गया था और वहाँ से 50,000 ट्रांसफ़र की जो वैल्यू है वो दे रखी थी, अब कर दी है 2 लाख रुपया। ठीक है, चलिए यहाँ पर आरबीआई को रिवाइज कर लें, क्योंकि आरबीआई का एक क्वेश्चन है और वो क्वेश्चन मेरे को अभी लास्ट ईयर के जो एनटीपीसी का एग्जाम हुआ है उसमें मिला है। कौन सा? पहली वुमेन डिप्टी गवर्नर, ये पूछी गई है और ये मैं जब पढ़ रहा था आज सुबह तो मेरे को ये दिखा, इसलिए मैं समझ गया कि मैं जो पढ़ा रहा हूँ आपको सही चीज़ पढ़ा रहा हूँ और वो बेस्ट डिटेल में आपको देने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर बात की जाए, और ये क्वेश्चन तो आप नॉर्मली देख ही लेते होंगे कि ये क्या, ये क्या, ये सब क्वेश्चन तो आपको मिल जाते होंगे। यहाँ पर बात की जाए तो आरबीआई को 1 अप्रैल 1935 को बनाया गया था और किस एक्ट के अंतर्गत, तो 1934 के अंतर्गत बनाया गया था। ये क्वेश्चन तो बहुत पूछा गया, ये तो आपको भी मालूम होगा। अगर बात की जाए, डॉक्टर अंबेडकर साहब ने एक बुक लिखी थी, the problem of rupee and its origin and its solution. ये बुक इंस्पायर कर रही थी आरबीआई को बनाने के लिए, और भी बहुत सारे रीजन थे लेकिन ये भी एक रीजन था। आरबीआई को नेशनलाइज किया गया था 1 जनवरी 1949 को, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। आईटी, आरबीआई का जो एम्बलम है वहां पर पैंथर और पाम ट्री को दिखाया गया है। आरबीआई को फुली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चलाती है। और यहां पर बात की जाए आरबीआई पहले स्टार्टिंग में कलकत्ता इसका हेडक्वार्टर था और 1937 में इसको मुंबई ट्रांसफर कर दिया गया और अभी भी मुंबई में ही इसका हेडक्वार्टर है। यहाँ के जो डायरेक्टर होते हैं उनका 4 साल का कार्यकाल होता है और यहाँ की जो एक सीरीज है उसमें 4 तो डायरेक्टर हो, बस माफ कीजिएगा, एक तो डायरेक्टर होते हैं और 4 होते हैं डिप्टी डायरेक्टर, जिनको डिप्टी डायरेक्टर पहली रही है महिला केजी उदेसी, के जे उदेसी। ये क्वेश्चन पूछा गया है और आज ही सुबह मैंने जो प्रीवियस ईयर के जो हुआ था अभी पेपर सीबीटी 1 वाला, इसमें मैंने देखा इसको। यहाँ पर बात की जाए तो प्राइम मिनिस्टर इकलौते ऐसे रहे हैं जो कि आरबीआई के गवर्नर भी रहे हैं, जिनका नाम है डॉक्टर मनमोहन सिंह। 1982 से 1985 तक ये रहे हैं। पहले गवर्नर आरबीआई के भारतीय थे जो कि सीडी देशमुख थे, और पहले जो सबसे पहले 35 में बने थे वो सर ऑसबॉर्न स्मिथ थे जो कि अंग्रेज थे। ठीक है, चलिए आगे बात करें। एक बुक रिलीज हुई है, वो बुक है mission domination an unfinished quest. Answer हो जाएगा बोरिया मजूमदार और कुशन सरकार दोनों ने मिलकर इस बुक को लिखा है। यहाँ पर किसके किसके बारे में बात की गई है, तो इस बुक में ऋषभ पंत, रोहित शर्मा और शुभमन गिल, शुभमन गिल, आर अश्विन और चेतेश्वर पुजारा जी के बारे में यहाँ पर इस बुक में बात की गई है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं आज के क्विज की। तो who inaugurates menstrual hygienes project my pad my right flag off mobile ATM van in Tripura. तो किसने लॉन्च किया है ये आपको बताना है, डिटेल में आपको आंसर बताना है। आपको मैं आज के दिन की शुभकामनाएं देता हूं, जन्माष्टमी की आप सभी को शुभकामनाएं, और आप अगली जन्माष्टमी जब भी मनाएं तो बहुत बेहतरीन मनाएं, मतलब आपके पास जॉब हो, ये भी दुआ करता हूं आपसे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आपसे अनुरोध है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा, और 10 से 12 लोगों को ट्रांसफ़र करेंगे ये तो मैं आपसे एक्सपेक्ट करता ही हूँ। धन्यवाद।